जय हिंद दोस्तों, स्वागत है आपका Vijaypath Defence Education में। आज है 25 दिसंबर 2020। इस वीडियो में डिस्कस करेंगे डेली के करंट अफेयर, जो कि आपके आने वाले सभी एग्जामों के लिए काफ़ी इंपॉर्टेंट हैं। हमारे आने वाले जितने भी एच पी एस एस सी के एग्ज़ाम हैं या फिर रेलवे के एन टी पी सी के एग्ज़ाम हैं, उन सभी के लिए हमारा डेली का करंट अफेयर आपके लिए मोस्ट इम्पोर्टेंट है। आप हमारा बेसिक फाउंडेशन का कोर्स ज्वाइन कर सकते हैं, जो कि आपके लिए रहेगा एक साल के लिए और कवर करवाएगा आपके आने वाले सभी स्टेट और गवर्नमेंट एग्ज़ामों को, जिसमें आपकी तैयारी बिल्कुल बेसिक के साथ स्टार्ट की जाएगी। इसमें आपको मिलेंगी online test series, special notes और बुक्स। तो जल्दी से जल्दी हंड्रेड परसेंट श्योर सक्सेस अपना बैच आप Vijaypath Defence Education में स्टार्ट कर सकते हैं। सो चलिए फर्स्ट क्वेश्चन है वीडियो का। एशियाई विकास बैंक एडीबी ने पूर्वोत्तर राज्य में शहरी क्षेत्रों और पर्यटन के विकास हेतु त्रिपुरा सरकार को कितने करोड़ रुपए का ऋण देने की घोषणा की है? तो हाल ही में एशियाई विकास बैंक जो है एडीबी ने जो हमारे पूर्व के राज्य हैं वहाँ पर उनको 2100 करोड़ रुपए जो है 2100 करोड़ रुपए देने की घोषणा की गई है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, उद्योग मंडल एसोचैम के नए अध्यक्ष के रूप में पदभार निम्न में से किसने संभाल लिया है? तो विनीत अग्रवाल जी ने जो है वो एसोचैम के नए अध्यक्ष बनाए गए हैं। नेक्स्ट क्वेश्चन है, भारत सरकार ने हाल ही में आईवीसी कोड यानी दिवाला और दिवालियापन संहिता के निलंबन को कब तक बढ़ा दिया गया है? तो भारत सरकार के द्वारा मार्च 2021 तक आईवीसी कोड यानी जो दिवालिया होता है या फिर दिवाला होता है कंपनी के खिलाफ, उनके निलंबन को जो है वो मार्च 2021 तक भारत सरकार द्वारा बढ़ा दिया गया है। नेक्स्ट क्वेश्चन है, हाल ही में भारत और किस देश ने अपने आभासी शिखर सम्मेलन के दौरान रक्षा, पेट्रोकेमिकल और परमाणु ऊर्जा जैसे क्षेत्रों में सात समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं? तो भारत और वियतनाम के बीच जो हैं ऐसे समझौतों पर हस्ताक्षर किए हैं। टोटल समझौतों की बात करते हैं तो वो हैं सेवन। और कौन-कौन से समझौते हैं जो कि हमारे रिलेटेड हैं रक्षा से, पेट्रोकेमिकल से और परमाणु ऊर्जा से। अगर बात करते हैं भारत के जो हमारे रक्षा मंत्री हैं तो वो हैं हमारे भारत के रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह। और बात करते हैं कि एटॉमिक और स्पेस जो हमारे मिनिस्टर हैं उनका जो कार्यभार वो भी वो जो है वो दिया गया है भारत के प्रधानमंत्री नरेंद्र मोदी जी के पास। नेक्स्ट क्वेश्चन है, गोवा मुक्ति दिवस निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो गोवा मुक्ति दिवस जो है ये मनाया जाता है 19 दिसंबर को। काफ़ी इंटरेस्टिंग हिस्ट्री जो रही है वो गोवा की रही है और 19 दिसंबर को ही गोवा जो है वो एक संपूर्ण राज्य बनाया गया था। तो 19 दिसंबर को गोवा मुक्ति दिवस जो है वो पूरे भारतवर्ष में मनाया जाता है। नेक्स्ट वन है राष्ट्रीय उप-, उपभोक्ता अधिकार दिवस, जिसको कि हम नेशनल कंज्यूमर राइट डे बोलते हैं, निम्न में से किस दिन मनाया जाता है? तो ये मनाया जाता है 24 दिसंबर को पूरे भारतवर्ष में। नेक्स्ट क्वेश्चन है, अमेरिकी अंतर्राष्ट्रीय विकास वित्त निगम ने किस देश में राष्ट्रीय निवेश और अवसंरचना कोष में निवेश करने की घोषणा की है? तो ये की गई है भारत के द्वारा। नेक्स्ट क्वेश्चन है, केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री नितिन गडकरी ने राज्य में 8,341 करोड़ रुपए की लागत से बनने वाली 18 नेशनल हाईवे परियोजनाओं का उद्घाटन और शिलान्यास किया है। तो कौन से राज्य में 8,341 करोड़ से बनने वाली नेशनल हाईवे परियोजनाओं का उद्घाटन किया है? तो उस राज्य का नाम है राजस्थान। और बात करते हैं कि केंद्रीय सड़क परिवहन और राजमार्ग मंत्री कौन है, तो उनका नाम है नितिन गडकरी। आपको कमेंट बॉक्स में बताना है कि हिमाचल के परिवहन मंत्री कौन हैं। आप हमारा व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, इसमें आपको मिलेंगी डेली की पीडीएफ, साथ में जॉब अलर्ट। सो जल्दी से जल्दी आप व्हाट्सएप ग्रुप ज्वाइन कर सकते हैं, इसका लिंक दिया गया है वीडियो के डिस्क्रिप्शन में। आप हमारा CHSL और MTS का श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं, साथ में हमारा एचपी पुलिस का एडवांस बैच स्टार्ट हो चुका है। सो जल्दी से जल्दी मिशन 2021 के लिए आप अपना श्योर बैच स्टार्ट कर सकते हैं Vijaypath Defence Education में। अगर आपको वीडियो अच्छी लगे तो वीडियो को लाइक करें, ज़्यादा से ज़्यादा अपने फ्रेंड्स में शेयर करें। जय हिंद, जय भारत।